कि दोस्तों आज मैं एक यूनिक पापर की रेशिपी सेयर कर रही हूं यह जो हरी मिर्धनिया थी वह सूख गई थी उसलिए मैंने थोटे-चोटे-पीस में काट लिए और यह हरी मिर्च उसको भी चोटे-चोटे-पीस में काट लिए कि यह रेड बेल पेपर उसको भी चोटे-चोटे-पीस में ही काटना है कि इतना महीन काटेंगे आपको टेस्ट अच्छा आएगा और यह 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 यहलो बेल पेपर अब आलू को बॉयल डालू को मैंने ग्रेट कर लिया अब मेरे घर में सब लोग पनीर खाते नहीं है इसलिए मुझको दो पार्ट में करना पड़ा एक आलू का और एक पनीर का तो इस पनीर में भी थोड़ा सालू तो मिक्स किया मैंने टेस्ट के लिए उसमें थोड़ी सी हरी मटर और जो वह मैंने बेल पेपर बागार अप्रिस किया था उसको थोड़ा सा दिया बचा के रखना पड़ा आलू के लिए थोड़े में जी आलू से बनाने पड़े और पनीर और आलू मिक्स करके इसको तो अच्छी तरह मैस्ट करके तो गोला बना लिया मैंने पार्ट कर लिए उसमें नमक इसको मैंने थोड़ा फास्ट कर दिया इसमें पापड को थोड़ा पानी से मौयस्स करना पड़ा पानी से नमी लाने से पापर scrutiny नरम हो जायेगा फिर हम उसमें फिलिंग करेंगे आलू का है एक एक पापड में दो दो गोला डालकर मैंने फिलिंग किया बीच से काट लिया उसको तोड़ा सब एजस को बंद करके जल्दबाजी में गर्मी में जैसे भी बना उतना अच्छा शेप नहीं आया लेकिन यह बहुत ही टेस्टी बनता है अभी इसमें से पनीर वाला दोनों के शेप अलग करने पड़े पहचान के लिए अब इसको हम फ्राइब कर लेंगे मस्टर्ड ओयल में मैं बनाती हूं अच्छा टेस्ट आएगा पापड को फ्राइब करेंगे इसी बीच हम मसाला बत तयार कर लेते हैं यह जीरा है यह साबुत धनिया मिर्च मैंने फिलिंग में डाले हैं इसलिए एक ही हरी मिर्च डाला इसमें टमाटर में ज्यादा तर बीज निकाल देती हूं उससे ज्यादा खटा नहीं बनता यहां खटापन से सबको अच्छा नहीं लगता ओयल भी गरम हो गया अब साधानी से एक यह करके उसमें डालना पड़ेगा थोड़ा चिपकता है पापड़ है ना गीला हो जाता है तो चिपकने लगता है अब इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लीजिए पहले जितना लाल लाल हो जाएगा तो ज्यादा अच्छा रहेगा जितना अच्छा उसको फ्राई करेंगे मैं ज्यादा तेल यूज नहीं करती मुझे हर खाना मैं थोड़ा कम तेल से बनाती हूं क्योंकि गर्मियों में प्रॉब्लम होता और वैसे भी हल्थ के लिए यह सबको सूट नहीं करता ज्यादा ओयल यह मसाला रेडी हो गया अब एक एक करके इसको निकाल लेते हैं इसको आप ऐसे भी चटनी से खाकर देखना बहुत तेस्टी बनता है स्नैक्स की तरह है यह पनीर वाले स्टनीच की तरह है यह पनीर वाले अब आईल में मैंने थोड़ा हींग दे दिया तड़के में मसाला इसमें नमक फल्दी मसालय स들 ओवे चोड़ी तड़ाना नियुक्तियाकै की दल read ACT अब अपने हिसाब से घ्रेवी बनाईए इंकि ये पूरा ही सोख लेता है बाद में जिब पूरा बन जाता है तो पापड़ बहुत जल्दी पानी सोक लेता है इसलिए उस हिसाब से करिए आपको ग्रेवी चाहिए तो पानी डाली है नहीं चाहिए तो यह वैसे भी अच्छा लगता है तो मैंने आज बंद कर दिया खौलने लगा जब पापड़ को आच बंद करके ही डाली क्योंकि यह पूरा गल जाता है नहीं तो यह बन चुका है यह बहुत ही टेस्टी बनता है आप खा के देखिए बना के देखिए बहुत अच्छी रेसिपी है हमें बहुत अच्छी लगी धन्यवाद